Hello everyone, hope you are all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो class 12th English vistas book से चैप्टर नंबर 5 है should wizard hit mommy, जिसके जो लेखक हैं जॉन अपडाइक हैं। तो आज हम इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को कवर करेंगे और ये सभी क्वेश्चन आंसर्स एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स हम अपने इन क्वेश्चंस को। तो क्वेश्चन है, why was Roger Skunk's mommy angry with him, कि जो रोजर स्कंक्स था उसकी मम्मी उसके साथ गुस्सा क्यों हुई। What did she finally tell him, और आखिर में उसने उसको फाइनली क्या बताया। और ये जो क्वेश्चन है आपसे 2010 दिल्ली बोर्ड में पूछा गया। तो आंसर होगा Roger Skunk on the advice of the wise owl went to the wizard to get rid of his bad smell. अब जो रोजर स्कंक था उसके पास एक बड़ी गंदी सी स्मेल आया करती थी, तो इसी वजह से उसको एक बुद्धिमान ऑल ने एडवाइस किया कि तुम जाओ विजार्ड के पास और वो तुम्हारी इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर देगा। तो इसी वजह से उसकी एडवाइस पर वो विजार्ड के पास गया था, जादूगर के पास गया था कि ताकि उसको अपनी इस गंदी स्मेल से छुटकारा मिल सके। The wizard gave him a new smell of roses. अब जादूगर ने उसको एक नई स्मेल दे दी और जो किसकी थी, जो थी रोजेस की, गुलाब की स्मेल अब उसके पास से आ रही थी। He was very happy, अब वो बहुत ज़्यादा खुश था due to the good smell, अपनी इस अच्छी सी स्मेल को लेकर, क्योंकि अब उसके पास से गंदी स्मेल नहीं आती थी। All the creatures of the woodland became his friends and allowed him to play with them. अब वुडलैंड के जितने भी क्रिएचर्स थे, जितने भी एनिमल्स थे, वो सभी के सभी उसके दोस्त बन जाएंगे और उसको अपने साथ खेलने की वो इजाज़त दे देंगे। क्योंकि अभी तक उसके पास से जब गंदी स्मेल आती थी तो उसके जो दूसरे संगी साथी थे उससे मुंह बनाते थे, उसको चिढ़ाते थे, उसके साथ खेलते नहीं थे। इसी वजह से वो अकेला रह जाता था। लेकिन अब वो खुश था कि अब ऐसा नहीं होगा। But when he reached home in the evening, लेकिन जब वो शाम को अपने घर पहुंचा, his mother was angry to find him smelling of roses. अब उसकी मदर ने जैसे ही उसको गुलाब की खुशबू के साथ पाया, उसको स्मेल किया कि इसके पास से गुलाब की स्मेल आ रही है फूलों की, तो उसकी माँ जो थी वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गई। तो उसकी माँ ने उसको कहा कि ये कैसी ऑफुल स्मेल, यानी कि कैसी बदबूदार स्मेल तुम्हारे पास से आ रही है। She didn't want Roger Skunk to lose his true nature. अब वो ये नहीं चाहती थी कि रोजर स्कंक जो है अपने ट्रू नेचर को खो दे, यानी कि जो भगवान ने उनको प्रॉपर्टीज़ दी थी, जो उनको क्वालिटीज़ दी थी, उसको लॉस करना उसको अच्छा नहीं लगा। She believed that a skunk should smell like a skunk. वो उनका ऐसा मानना था कि एक स्कंक को हमेशा एक स्कंक की तरह ही स्मेल करना चाहिए, जैसा कि भगवान ने उन्हें बनाया है उन्हें बिल्कुल वैसे ही रहना चाहिए। It is their natural features and the mark of their identity. अब ये उनका नेचुरल फीचर्स था और उसके साथ साथ उनकी एक आइडेंटिटी का मार्क भी था। तो क्योंकि जो स्कंक होते हैं उनको उनकी स्मेल की वजह से ही जाना जाता है। She scolded him and asked him to immediately have his original smell restored. अब उसने उसको डांटा और डांटने के साथ साथ उसको एकदम से कहा कि तुरंत अपनी ओरिजिनल स्मेल को आप रिस्टोर करो, यानी कि इसको स्मेल नहीं आनी चाहिए, जो ओरिजिनल स्मेल है उसी को वापस लेकर आओ। She convinced her son that his friend should accept him as he is which eventually they do. उसने अपने बेटे को कन्विंस्ड कर लिया कि उसके दोस्तों को बिल्कुल उसे उसी तरीके से करना चाहिए जैसे कि वो असलियत में है, ना कि अपने दोस्तों के लिए वो अपनी रियलिटी को खो देगा, क्योंकि उसके दोस्त उसको पसंद करे, इसी वजह से वो अपनी उस नेचुरल प्रॉपर्टीज़ को, अपने नेचुरल फीचर्स को खो देगा जो कि भगवान ने उन्हें दिया है। तो अपने दोस्तों की वजह से उसे अपनी पर्सनैलिटी को, अपनी क्वालिटीज़ को खोना नहीं चाहिए। उसने अपने बेटे को ऐसा कहकर कन्विंस कर लिया। She finally took him to the wizard and hit him on his head as a punishment and asked him to restore Roger Skunk's original smell. अब वो फाइनली उसको लेकर जादूगर के पास गई और उसने उसको सिर पर हिट किया, एज ए पनिशमेंट उसको सिर पर मारा और उसको कहा कि वो जल्दी से जल्दी रोजर स्कंक्स की जो ओरिजिनल स्मेल है उसको वापस दे दे, उसको दोबारा से एज इट इज़ वैसा ही कर दे जैसा कि वो पहले था। तो यही कारण था कि रोजर स्कंक की मम्मी एंग्री हो गई थी उसकी गुलाब की खुशबू की वजह से, क्योंकि वो ये चाहती थी कि जैसा भगवान ने उन्हें बनाया है उन्हें वैसे ही रहना चाहिए और दूसरे लोगों को भी उन्हें उसी तरीके से एक्सेप्ट करना चाहिए जिस तरीके से वे हैं। तो स्टूडेंट बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, What was the basic plot of each story told by Jack? कि जैक जो स्टोरी जो को सुनाया करता था तो उसकी हर स्टोरी में एक बेसिक प्लॉट होता था जिसके ऊपर उसकी प्रत्येक स्टोरी चला करती थी। तो वो क्या था, क्वेश्चन आपसे यही पूछ रहा है और ये क्वेश्चन आपसे 2017 में पूछा गया। तो आंसर होगा the basic plot of each story was that the tale would start with some animal, for example Roger. अब उसका जो बेसिक प्लॉट था हर स्टोरी का वो क्या था कि हमेशा उसकी स्टोरी जो थी वो स्टार्ट होती थी किसी एक एनिमल के ऊपर, एग्जाम्पल के तौर पर रोजर, और जो उसके जिस भी एनिमल्स के ऊपर वो स्टोरी होती थी उसका नाम हमेशा ही रोजर होता था। Who would have a problem, उसके पास हमेशा कोई ना कोई प्रॉब्लम होती थी। And visit an owl who in turn would direct him to a wizard. अब वो अपनी प्रॉब्लम को लेकर एक बुद्धिमान आउल के पास जाता था और वो जो आउल था वो उसको डायरेक्ट एक जादूगर के पास भेज देता था कि तुम उस जादूगर के पास जाओ अपनी इस प्रॉब्लम को लेकर। तो उसकी हर स्टोरी में कोई ना कोई एनिमल होता था स्टूडेंट्स, और हर एनिमल का नाम हमेशा ही रोजर होता था। एक प्रॉब्लम होती थी, प्रॉब्लम लेकर वो बुद्धिमान आउल के पास गया और आउल ने उसे जादूगर के पास भेज दिया। तो ऐसा उसका हर स्टोरी में हुआ करता था।
The wizard would then perform a magic spell. अब जो जादूगर था वो हमेशा से ही कुछ जादुई मंत्रों को स्पेल करता था, कुछ वो ऐसा बोलता था, and take a certain fee that would be insufficient. और हमेशा वो कुछ पैसे उनसे मांगा करता था और वो पैसे हमेशा कम पड़ जाते थे। यानी कि जो भी जानवर, रोज़र नाम का जो भी जानवर उसके पास अपनी प्रॉब्लम लेकर जाता था तो जादूगर एक मंत्र बोलकर उसकी प्रॉब्लम को दूर करने का वादा करता था, लेकिन बदले में कुछ पैसे मांग लेता था। अब वो जितने पैसे माँगता था उतने पैसे उस एनिमल्स के पास कभी भी नहीं होते थे। And on the direction of the wizard the animal would find money at a place. और फिर जादूगर ही उसे बताता था कि तुम ऐसे ऐसे एक डायरेक्शन पे जाओ और वहाँ पर तुम्हें पैसे मिलेंगे, वो पैसे लेके तुम मुझे लेकर लाकर दे दो। तो उसी डायरेक्शन पर जब वो एनिमल जाता था तो वहाँ पर उसे पैसे मिल जाते थे। Now the animal collected and pay him. अब जो एनिमल था वो उन पैसों को वहाँ से कलेक्ट कर लेता था और उसके बाद वो विजार्ड को उसे पे कर देता था। Then wizard gives a solution for animals problem. अब जो विजार्ड था वो उस जानवर की प्रॉब्लम का सोल्यूशन उसको दे देता था और उसकी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाती थी और जानवर खुशी खुशी घर आता था और यहाँ पर स्टोरी का एंड हो जाता था। तो जो बेसिक प्लॉट था स्टोरी का वो यही रहता था। अलग जानवर होता था लेकिन नाम रोज़र होता था। बाकी सेम वो आउल के पास जाता था, विजार्ड के पास जाता था। विजार्ड जो था मंत्र बोलता था, पैसे कम पड़ते थे तो उसको प्राप्ति का रास्ता भी विजार्ड ही बताता था, पैसे लेके वो उसके प्रॉब्लम को बता देता था। तो जानवर अलग होता था, प्रॉब्लम्स अलग होती थी, लेकिन बेसिक प्लॉट यही रहता था और ये स्टोरी ऐसे ही चलती रहती थी। तो स्टूडेंट इस तरीके से जो बेसिक प्लॉट था वो ये था। तो उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.